Hello everyone, welcome to the channel Go to Success. जैसा कि आपने स्क्रीन पर देख ही लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं DSSSB PGT results की। रिज़ल्ट आने शुरू हो गए हैं आज से ही, तो देखते हैं कौन सी पोस्ट का रिज़ल्ट जारी किया गया है और क्या कट ऑफ रही है। ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, notice number 1343 pgt sociology male का रिज़ल्ट आ चुका है। टोटल पोस्ट 9 थी, जनरल की 6, OBC 3 और OBC में ही OHVH इंक्लूड थे। एक एक पोस्ट, मतलब OBC की एक ही पोस्ट बची। एग्ज़ाम हुआ था 25/6/2021 को। 402 कैंडिडेट्स ने अपीयर किया था, एग्ज़ाम दिया था। 32 कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है। तो यहाँ पर आप ये भी देख सकते हो कि कितना मल्टीप्लाई सिलेक्शन या ई डोजियर मंगाए जाते हैं, फोर चार गुना यहाँ पर आप देख सकते हैं। नो वैकेंसी पर 32 कैंडिडेट्स के डोजियर अपलोड करवाए जा रहे हैं। ठीक है, कट ऑफ यहाँ पर आप देख सकते हैं 300 नंबर में से यहाँ पर टोटल मार्क्स दिए गए हैं। जनरल 144.44, OBC 117.93, PHOH 92.65 और PHVH 118.43 ये कट ऑफ रही है। आगे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, ये तो नोटिफिकेशन में ही दे दिया गया था कि जनरल कैटेगरी को 40% पर क्वालिफाई माना जाएगा, OBC को 35 पर, PH को 30% पर। तो इसका रोल ज़्यादा नहीं है क्योंकि कट ऑफ आगे बनती है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, all the candidates who have been shortlisted for upload e dossier must upload their all requisite applicable documents. ठीक है, लिंक पर भेज देंगे, अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देना है। 27/8/2021 से खुल जाएगा और दस अक्टूबर, सॉरी, दस सितंबर तक ओपन रहेगा, साइट ओपन रहेगी जिसमें आप अपलोड कर सकते हो। ठीक है, और सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट अभी नहीं डाली गई है, वो भी डाली जाएगी और साथ में आपके मार्क्स भी अपलोड कर दिए जाएंगे कल तक, तो आप अपने मार्क्स चेक कर सकते हैं। लिस्ट भी आ जाएगी जल्दी ही। कॉन्ग्रेचुलेशंस जिनका सिलेक्शन हुआ है, जिनका सिलेक्शन किसी वजह से छूट गया है, अगर आप अंडर एज हैं तो आप और मेहनत कीजिए, पता लगाइए कहाँ पर क्या प्रॉब्लम थी, अब तक शायद पता लग गया होगा आपको।
और जो ओवर एज हो गए हैं उनके लिए तो चांस है नहीं, बट लाइफ बहुत बड़ी है, बहुत और खुशियाँ होती हैं और कोई भी रास्ता होता है कुछ करने का, तो आप कोई और अपना मुकाम ढूंढ सकते हैं। Thank you so much, good luck. बाकी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.